महाराज जी, जो bangladesh में अभी हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा है, इसको लेके आपका क्या कहना है? क्या आपको ऐसा लगता है आने वाले समय में भारत में भी यही स्थिति होने वाली है?
भारत में अगर उन्होंने वो स्थिति लाएंगे तो उनकी आंख निकाल लेंगे। bangladesh को भूल जाएं, bangladesh भी हमारा है, हमारे दिल का टुकड़ा था, ठीक है। हम इतना आसानी से बर्दाश्त करने वाले नहीं हैं, हम सनातनी हैं, हम हिंदू हैं। और वो जिहादियों को वो सबक सिखा के रहेंगे कि ये क्या कर रहे हैं। अगर उन्होंने अपने आप को कंट्रोल नहीं किया तो ये भारत तैयार है उनसे निपटने के लिए। हमारे माननीय नरेंद्र भाई मोदी जी और योगी जी जैसे यहाँ पे नेता, अमित शाह जी, राजनाथ सिंह जी, कहाँ उन्होंने इनको धूल चटा के छोड़ेंगे। और आज देख लो जयपुर के धरा पे इतने हिंदू समूह इकट्ठा हुआ है, क्योंकि आज से ये संदेश जाएगा जयपुर राजस्थान से, जो ये बलिदान की धरती है, जो रक्त बहाने वाली धरती है, जो रण बाकुरों की धरती है, जो वीरों की धरती है ये राजस्थान। आज यहाँ जयपुर से एक संदेश जाएगा, समस्त संगठन हमारा हिंदू समाज इकट्ठा हुआ है और इन जिहादियों को वो सबक सिखाएंगे कि याद रखेंगे। अगर इन्होंने भारत के ऊपर आंख उठाने की चेष्टा की जरा सा, या कहीं जरा सा माहौल बिगाड़ने की कोशिश की, तो इनकी औकात याद दिला देंगे, ये भूल जाएंगे। हमारा तो अभी ये क्या bangladesh भी ले लेंगे और पाकिस्तान भी ले लेंगे, वो ताकत हमारे अंदर है, वो हमारे ही चीज़ का हिस्सा है। हम अखंड भारत बनाने वाले हैं, हम इनसे डरने वाले नहीं हैं। और अगर इन्होंने हमारी बहन बेटियों के ऊपर, हमारे मठ मंदिर के ऊपर, हमारे सनातनियों के ऊपर, हमारे हिंदू भाइयों के ऊपर इन्होंने अगर ये जरा सा कहीं गलती की यहाँ पे भारत के अंदर, तो ये भूल जाएंगे कि हाँ कभी जिहादी रहेंगे और एक समुदाय के लोग रह पाएंगे यहाँ पे, नामुमकिन होगा इनका रहने के लिए। ये सबक सिखाया जाएगा यहाँ से। जय श्री राम, जय भारत माता, जय सनातन।
महाराज जी,
हर हर महादेव।
इनकी रक्षा के लिए हमारे को सरकार संगठन से चलती है और संगठन से बड़ा कोई पार्टी नहीं होती है। संगठन हमारा सशक्त है और संगठन के ताकत के बल पे आपने देख लिया अयोध्या के अंदर राम मंदिर जो बना, ये संगठन की ताकत है, ये एक हिंदू तत्व की ताकत है, ये हमारे हिंदू भाइयों की ताकत है, हमारी बहन बेटियां शक्ति जितनी हैं ये सब उनकी ताकत है। और जब हम चाहेंगे तब वो कार्य कर सकते हैं। हमको पार्टी की नहीं, हमारा संगठन मजबूत है, हम संगठन से काम करते हैं।
महाराज जी, अभी भारत में कुछ ऐसे लोग हैं जो हिंदू लोग हैं, वही लोग कहते हैं कि सभी एक समान है, उनको क्या कहना चाहेंगे?
हम ऐसे ऐसे व्यक्ति का घोर निंदा करते हैं कि जिन्होंने जब कहीं एक समुदाय के ऊपर कहीं खरोच आ जाती है तो मुंह फाड़ फाड़ कर चिल्लाते हैं, लेकिन आज bangladesh के अंदर हमारी बहन बेटियों के ऊपर, मठ मंदिर के ऊपर, हिंदुओं के ऊपर, सनातनियों के ऊपर आज हो रहा है तो इनके मुंह पे टेप लगा हुआ है। ये बोलने ऐसे सेकुलर नेता हमको भारत में नहीं चाहिए। हमको चाहिए जो राष्ट्र की रक्षा करे, बहन बेटियों की रक्षा करे और सनातन की रक्षा करे, ऐसी सरकार मुझे चाहिए।